नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है MBBS in Malta. तो इसको स्टार्ट करने से पहले मैं सबका पहले हालचाल पूछूंगा अपने सब व्यूअर्स का कि आप सब ठीक ठाक है ना, और मैं भी भगवान से प्रेयर करता हूँ कि आप अपने अपने स्थानों पर बिल्कुल कुशल मंगल होंगे। तो MBBS in Malta ये कंट्री है शेंगन की और बहुत ही बढ़िया ऑप्शंस हैं। ऐसी जो वीडियो है आपको माल्टा की किसी भी YouTube चैनल पर नहीं मिलेगी, जो मैं ये माल्टा को MBBS के बारे में जो मैं बताने जा रहा हूँ। ये मैं क्यों बताने जाता हूँ, क्योंकि जब किसी पर्सन को किसी कंट्री का ऑप्शन नहीं मिलता तो उसके लिए वो सब्स्टिट्यूट ढूंढता है। तो सब्स्टिट्यूट किस कंट्री का है? ये यूके का है। जो बच्चों की एलिजिबिलिटी नहीं बनती MBBS के लिए, जो बच्चों की डेस्टिनेशन यूके में MBBS करने की है, बट ड्यू टू उनकी एलिजिबिलिटी नहीं बनती, कोई परसेंटेज में प्रॉपर मार्क्स नहीं आते, या आईएलटीएस में प्रॉपर उन वो मार्क्स नहीं ले पाते, या यूकैट जो एक इंटरनेशनल एग्ज़ाम होता है उसमें उनके अप्रोप्रिएट मार्क्स नहीं आते, तो या इंटरव्यू क्लियर नहीं कर पाते, तो वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन नहीं मिलता। और कुछ बच्चों का ये रहता है कि वो बजट अफोर्ड नहीं कर पाते यूके का, क्योंकि यूके में जो MBBS की फ़ीस है वो लगभग ये लेकर चलिए 25 से 30 लाख एक साल की फ़ीस है, वो अफोर्ड नहीं कर पाते। तो उसके पैरेलल का कोई ना कोई बच्चे वो ऑप्शन ढूंढते हैं कि कौन सी ऐसी कंट्री है यहाँ पर उस पैरेलल की स्टडी मिल सकती हो, जो सिलेबस यूके यूनिवर्सिटीज़ में है MBBS का, वो सेम पैरेलल का सिलेबस किसी और कंट्रीज़ में मिले। तो ये भी ये माल्टा है, शेंगन कंट्री है, यूके की कॉलोनी रही है, तो यहाँ पर भी इंग्लिश बोली जाती है। तो हमारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स भी माल्टा में हायर स्टडीज़ के लिए जाते हैं, बट सीरियस स्टूडेंट नहीं जाते, सिर्फ वो जाते हैं जिन्होंने माल्टा को ट्रांजिट यूज़ करना है शेंगन कंट्री में एंट्री के लिए। तो माल्टा में अगर आपने MBBS करनी है तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। वहाँ पर भी दो यूनिवर्सिटीज़ हैं माल्टा के अंदर जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को MBBS प्रोवाइड करती हैं। इवन आपकी जो अवार्डिंग बॉडी होगी, जो आपको डिग्री मिलेगी, वो यूके यूनिवर्सिटीज़ की मिलेगी, क्योंकि बहुत सारी यूके यूनिवर्सिटीज़ के कैंपस माल्टा के अंदर है। तो अगर आप वहाँ जाना चाहते हैं तो आप Crown Immigration को संपर्क कर सकते हैं। तो उससे पहले हम कुछ स्पिरिचुअल बातें भी कर लें, देख लो अगर दिल करता है, क्योंकि वो भी दिल करता रहता है। सबसे पहले गायत्री मंत्र है, जहाँ मृत्युंजय जो आप हवन करवाते हैं घर में, जो मंत्र है उसके बारे में डिस्कस करें। ये जो दो मंत्र जो मैं अभी बताने जा रहा हूँ आपको, तो एक्चुअली स्पिरिचुअली लोग इसको करते हैं कि भगवान को पाने के लिए। अगर साइंटिफिकली लेकर चलें, जो इसकी साउंड है ना, ये इस मंत्र के, वो आपके जितने भी ग्लैंड्स हैं बॉडी के अंदर उनको एक्टिव करता है। जो डेड ग्लैंड्स हैं, जो आपके किसी का माइंड की कोई वीन्स है चल नहीं रही या कहाँ पर भी है, तो ये साउंड इनके अंदर ऐसा है, इन दो मंत्रों के अंदर, तो आपकी बॉडी एक्टिव होती है उस साउंड से, उस मंत्र को अगर हम करते हैं। तो लोग स्पिरिचुअली ये कहते हैं कि इसको करने से भगवान मिलते हैं या फलाना मिलते हैं। हर एक बंदे की अपनी अपनी स्पिरिचुअलिटी है। साइंटिफिकली जो हमारे जो साइंटिस्ट है उन्होंने ये बताया कि इसका ये इफेक्ट है इन दो मंत्रों का। तो ये दो मंत्र आपको ज़रूर उच्चारण करने चाहिए अगर आप फिजिकली फिट होना चाहते हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि भगवान को पाने के लिए आप ये मंत्र पढ़ें। तो अगर आप फिजिकली फिट चाहते हैं, और इसको करने का जो टाइमिंग है सुबह मॉर्निंग में, सूर्य निकलने से पहले, अगर आप मॉर्निंग टाइम चार बजे के बाद पाँच छः सात बजे से पहले पहले करते हैं, या शाम को जब सूर्य अस्त होता है, डूबता है, उस टाइम करते हैं, तो आपकी बॉडी एक्टिव रहेगी। कौन सा है, पहले हम गायत्री मंत्र के बारे में बात करेंगे। ओम भूभुवः स्वः तत्सभी भर्गे नियम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो ने प्रचोदया। ओम शांति शांति। अगर ये इसका उच्चारण अगर सिस्टमेटिकली करते हैं तो इसी तरीके से जो मृत्युंजय का जो मंत्र है अगर उसको पढ़ते हैं, ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधं पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधना मृत्यु मोक्षमामृता। ओम शांति शांति। इसका अगर आप उच्चारण सिस्टमेटिकली करते हैं तो तब भी आप फिजिकली फिट हो सकते हैं, तब भी आपके अंदर जो वाइब्स हैं, आपका जो माइंड है फ्रेश हो सकता है। ये नहीं है कि इससे भगवान मिलते हैं। तो इस मीन्स हर एक चीज़ के पीछे कोई ना कोई फंडा है। हम अपने टॉपिक पर आते हैं। Malta, Malta Country कहाँ पर है? शेंगन कंट्री है। ये समुंदर के बीच में छोटी सी कंट्री है। इसकी जो पॉपुलेशन है साढ़े चार लाख की इसकी पॉपुलेशन है। तो इसकी जो कैपिटल है बलेटा इसकी कैपिटल है। इसकी जो करेंसी है वो यूरो है। तो यहाँ पर अगर आपने MBBS करनी है तो इसकी MBBS का ड्यूरेशन फाइव इयर्स का है। पाँच साल की यहाँ पर MBBS है, इंग्लिश मीडियम के अंदर है। और यहाँ की भी यूनिवर्सिटी WHO से रिकॉग्नाइज है, एमसीआई से रिकॉग्नाइज है। अगर वो कहते हैं ना कि world directory of medical school, उसके अंदर मिल जाएगी सब कुछ, एवरीथिंग इज ओके अगर आप यहाँ पर जाना चाहते हैं। लेकिन फीस अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तब जाने का फ़ायदा है। यहाँ पर जो फीस है तेईस हज़ार यूरो एक साल की फ़ीस है। पाँच साल ये वेयर करनी पड़ेगी, फाइव प्लस वन एक साल की इंटर्नशिप है।
यहाँ से MBBS करने के बाद आप Malta में भी सेटल हो सकते हैं, शेंगन कंट्रीज़ में भी सेटल हो सकते हैं। जो बच्चे बाकी कंट्री से MBBS करके आते हैं या करते हैं तो वहाँ पर जो सैलरीज है कितनी मिलती हैं, दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार डॉक्टर्स को, MBBS वाले को बेचारे को। अगर यहाँ पर भी अगर आप MBBS करने के बाद सेटल हो सकते हैं तो आप अच्छे पैसे भी अर्न कर सकते हैं, क्योंकि इन कंट्रीज़ में भी डॉक्टर्स की काफ़ी डिमांड है। इवन पूरा शेंगन कंट्रीज़ पड़ी हुई हैं आपके लिए। तो शेंगन कंट्रीज़ में डॉक्टर की सैलरी कंपेरेटिवली इंडिया से कंपेयर करते पच्चीस हज़ार मिलता है, तो वहाँ पर आप कम से कम साठ साठ सत्तर सत्तर हज़ार मिनिमम कमा सकते हैं। बाकी डिपेंड ऑन द कंट्री, कौन सी कंट्री में आप प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो इंग्लिश की भी उनकी ऑफिशियल लैंग्वेज है, इंग्लिश भी बोली जाती है यहाँ पे Malta के अंदर। तो फीस इसकी है तेईस हज़ार यूरो, तेईस हज़ार मतलब बीस लाख रुपया साल की फ़ीस है। अगर आपका एक करोड़ का बजट है तो Malta की ओर आप हंड्रेड परसेंट का मतलब ज़रूर अपना इंटरेस्ट दिखाएं। जिन बच्चों की डेस्टिनेशन यूके की है, यूके में बच्चे की जो फीस है कम से कम, मैंने फिर बता दिया, अगर आपका बजट टू सी आर से ज़्यादा का है तभी यूके में जा पाएंगे। और एडमिशन का criteria, it is very difficult to get the admission in UK, but यहाँ पे उससे कंपेरेटिवली लीनियंट है, बट इतना लीनियंट नहीं है कि जितना मैं इस वीडियो में ईजिली बता रहा हूँ। तो यू कैट का एग्ज़ाम है, उसको आपको क्लियर करना पड़ेगा, उसमें आपको मैक्सिमम मार्क्स लेने पड़ेंगे। आपके लास्ट परसेंटेज कितने हैं वो भी डिपेंड है, और आपका आई एल टी एस भी होना मैंडेटरी है। यहाँ पर रिक्वायरमेंट है यूनिवर्सिटीज़ की, किसी यूनिवर्सिटी की सिक्स बैंड है, किसी की सेवन बैंड है, डिपेंड है कि आपकी प्रोफाइल कैसी है। परसेंटेज अभी आप कहें कि पचास परसेंटेज आई जहाँ जा सकता है वो नहीं जा पाएगा। जितने अच्छे परसेंटेज होंगे, जैसे यूके में तो 80-85% चाहिए, तो यहाँ पे अगर आपके 75% है, you are eligible to get the admission. अभी क्वेश्चन क्या आता है कि क्या नीट की रिक्वायरमेंट है? मैंने फिर बता दिया, नीट हमारी इंटरनल रिक्वायरमेंट है, only it is limited for India jurisdiction. India की यूरोडिक्शन के लिए ये लिमिटेड है जो नीट की रिक्वायरमेंट है। बट अगर आपने इंडिया में प्रैक्टिस करनी, दे आर नॉट बॉदर्ड, इनके लिए कोई भी नीट की रिक्वायरमेंट नहीं है। ये सिर्फ इंडिया में अगर आपने प्रैक्टिस करनी है तो फिर नीट करके ही जाएंगे आप, नहीं करनी है तो शेंगन इतना बड़ा, मतलब पूरा कंटिनेंट बड़ा हुआ है यूरोप, जहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ऐसी जो वीडियोज़ हैं वो ही डाल सकते हैं जो प्रैक्टिकली इस फील्ड में काम कर रहे हैं। तो अगर आप Malta में जाना चाहते हैं तो हम आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प कर सकते हैं। इवन आपको वहाँ पर MBBS करने के पास एम डी एम एस के भी ऑप्शंस मिल सकते हैं। उसकी वीडियो मैं सेपरेट लेकर आऊँगा कि अगर आपने M D M S Malta से या अनदर शेंगन कंट्री से करनी है तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, उनका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस क्या है एम डी एम एस के लिए, वो मैं सेपरेट वीडियो में लेकर आऊँगा। लेकिन अगर आपने ऑलरेडी MBBS की हुई है, आप शेंगन कंट्रीज़ में वहाँ पर माइग्रेट होना चाहते हैं एज ए स्टूडेंट, तो मेरे पास लॉट ऑफ ऑप्शंस हैं, लेकिन एम डी एम एस के लिए जैम सेट का एग्ज़ाम देना पड़ेगा अगर आप शेंगन कंट्रीज़ से जाकर अपनी एम डी या एम एस करना। हाँ, अगर आपने वहाँ पर सिर्फ सेटलमेंट चाहते हैं कि मैं वहाँ पर प्रैक्टिस करना चाहता हूँ डॉक्टर, मैं वहाँ पे उस कंट्री में एंट्री और वहाँ की रेजिडेंसी लेना चाहता हूँ, then we have a lot of option. मैं आपको वहाँ पर स्टूडेंट बनाकर भेज सकता हूँ शेंगन कंट्रीज़ में। मेरे पास स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ है, नॉर्वे, फिनलैंड, डेनमार्क, स्वीडन, उन कंट्री में फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, इन कंट्रीज़ में मैं आपको मास्टर डिग्री के लिए भेज सकता हूँ, लेकिन वो एम डी एम एस नहीं होगी, वो मास्टर इन हेल्थ मैनेजमेंट हो सकता है। इससे रिलेटेड जो मास्टर डिग्री है उसके थ्रू वहाँ जब चले जाते हैं, जाकर अगर आप वहाँ की लोकल लैंग्वेज क्लियर कर लेते हैं तो वहाँ पर भी आप फुल फ्लेज डॉक्टर बन सकते हैं, अपनी क्लिनिक खोल कर भी अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। हमारे पास लॉट ऑफ ऑप्शंस हैं। अगर आप MBBS से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप Crown Immigration से संपर्क कर सकते हैं। Crown Immigration आपको एक बिल्कुल फैक्ट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी विद गवर्नमेंट के लिंक्स के साथ कि आप इस वेबसाइट में विजिट करें तो उसके बाद डिसीजन लें, लेकिन ये नहीं कहेंगे कि चलो आपको हम इस कंट्री में भेज दें जो कंट्री लोग आम प्रमोट करते हैं। हमारे पास हर एक कंट्रीज़ के ऑप्शन मिल सकते हैं अकॉर्डिंग टू आपके बजट। तो अगर आप मुझसे डायरेक्टली संपर्क करना चाहते हैं तो इस स्क्रीन के ऊपर एक मेरी ईमेल चल रही है cicsgroups@gmail.com, या इस स्क्रीन के ऊपर एक नंबर चल रहा है सतानवे आठ सौ पाँच तिरसठ सात सौ तिरवंजा। ये इसका जो Whatsapp है डायरेक्टली मैं एक्सेस करता हूँ। अगर मुझसे कोई इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो डायरेक्टली आप अपना मैसेज उसके ऊपर भेजें और उसकी आप इन्फॉर्मेशन हंड्रेड परसेंट मुझसे उसकी रिप्लाई पाएंगे पाएंगे। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.